आपका फिर से हमारे हिंदी पाट हिंदी कक्षा में स्वागत करती हूं तो पिछले पाट में हमने देखा था कि एक और एक चोटा भाई और एक बड़ा भाई दोनों ही होस्टल में रहते थे बड़ा भाई बहुत ही अद्देन शील था और जो छोटा भाई था वो बिल्कुल यानि बिल्कुल पड़ाई नहीं करता बलकि अपने दोस्तों के साथ हमेशा इदर उदर घूमना कंकरियां खेलना कागत से तितलियां बना कर उड़ते हुए पक्षी को देखना यहां वहां दोस्तों के साथ घूम कर आता और जब उसके बड़े भाई उसे बहुत जोर से डाटते तो कभी-कभी वह सोच था था कि उल्टा जवाब दे दू लेकिन वहां बड़े होने के वज़ा से वहां चुप-चाप उनकी डाट सुनता था और चुप-चाप कमरे के अंदर चला जाता और जब बड़े भाई साब कहते कि अंग्रेजी पढ़ना कोई बहुत बड़ी बात है यहां तुम नहीं कर पाऊगे तो जब कभी वह उनकी डाट पटकार सुनते तो उसे कभी-कभी लगता कि जो काम मुझसे नहीं हो रहा है तो मैं गाउँ छोड़कर यहां पर आक में यहां खयाल आता था तो उसने एक बार ठान लिया किसने छोटे भाई ने एक ठान लेता है कि बड़े भाई सा मुझी इतना डाडते हैं तो चलो में एक टाइम टेबल बनाता हूं जैसे हम जब कभी हम छोटे थे तो हमने भी टाइम टेबल बनाया है जैसे आप लोग ब इसे बहुत सारे हम क्या करते हैं टाइम टेबल बना कर उससे फॉलो करते हैं कितने दिन दो दिन तीन दिन चार दिन फिर पांच वे दिन हम क्या करते हैं एज विजुल हमारे रेगलर रूटिन में ही चले जाते हैं तो यहाँ पर जो छोटे भाई है इन्होंने भी एक टाइम टेबल बनाया तो टाइम टेबल में उन्होंने क्या क्या लिखा कैसे कैसे लिखा तो बच्चों ये प्रश्ण आपको आपके परिक्षा में जरूर आ सक करना और उसके बाद पढ़ने के लिए बैट जाना हाथ मूद होना है नास्टा करना है और करेक्ट छे बजे मुझे क्या करना है पढ़ाई करने के लिए बैट जाना है तो छे से आठ तक अंग्रेजी पाट पढ़ेंगे तो देखें छे से आठ तक पूरे दो घंटे जो इ नौ sending लौ तक हिसाब हिसाब इसका मतलब होता है गणीत विशय पढ़ना चालते हैं और नौ से साधेग्या थफिर स्कूल तो साड़े 9 को इनकी पाटशला शुरू हो जाती है तो साड़े 6 से 9 बज़े तक 3 विशय पढ़कर वह साड़े 9 को वापस अपने स्कूल चले जाना पसंद करते हैं साड़े 3 बज़े स्कूल से वापस होकर आदा घंटा आराम, 4 से 5 तक भोगोल, 5 से 6 तक ग्रामर, आदा घंटा होस्टेल के सामने ही तहलना, साड़े 6 से 7 तक अंग्रेजी, कंपोजिशन, फिर भोजन करके 8 से 9 तक अनुवाद, 9 से 10 तक हिंदी, 10 से 11 तक विवित विशय और विश्राम, तो जब साड़े 3 बज़े उनका पाठ शालत छूट जाता है, तो तब वह क्या करते हैं, वापस होस्टेल आकर फिर से एक एक घंटा, इंग्लेज, कंपोजिशन, भोगोड, जो बचे हुए विशय है, वह पढ़ना चाते हैं, तो टाइम टेबल तो उस छोटे भाई ने बना लिया, लेकिल उसके उपर सही तरीके से उन्होंने वह पाठ पढ़ा या नहीं, और उस टाइम टेबल के हिसाब से वह चले या नहीं, यह आगे के पैराग्राफ में हम देखेंगे, तो नेक्स्ट पैराग्राम देखे, मगर टाइम टेबल बना लेना एक बा हुद हरियाली, हवा के हलके हलके जोंके, फुटबॉल की वह उचलकूद, कबड़ी के वह दाउं गात, बॉलीवुड की वह तेजी और फूर्ती मुझे अधन्यात और अनिवारी रूप से खींच ले जाती, और वहा जाते ही में सब कुछ भूल जाता, वह जान लेवा टा अधिहत का अवसर मिल जाता, मैं उनके साए से भागता, देखें, उनकी आखों से दूर रहने की चेस्टा करता, कमरे में इस तरह दबे पाव आता, कि उन्हें खबर नहों, उनकी नजर मेरी और उठे और मेरे प्रान निकले, हमेशा सिर्फ पर एक नंगी तलवार से लटक मालुम होती, फिर भी जैसे मौत और विपत्ती के बीच भी आदमी मोह और माया के बंदन में जकडा रहता है, मैं फटकार और गुड़किया खाकर मी खेल कूद का तिरसकार न कर सकता है, तो देखिए, दूसरे प्याराग्राफ में, जैसे मैंने आपको बताया, हमने भी ट आजकल क्या कर रहे हो, बहुत अच्छे से टाइम टेबल बना लेते हो, लेकिन उस पे अमल आप बिल्कुल नहीं करते, तो यहाँ पर जो छोटे भाई साभे बहुत अच्छे से उन्होंने भी टाइम टेबल बनाया, छे से सुबच शे बज़े से नौ बज़े तक तीन सब लेकिन उन्होंने बिल्कुल उस तरीके से नहीं किया, जिस दिन उन्होंने टाइम टेबल बनाया, उसी दिन से वो जैसे ही टाइम टेबल लेकर पढ़ाई करने के लिए बैठना ही चाते थे, कि उनका जो मन है वहाँ मैदान की तरफ खीचने लगा, वहाँ मैदान में फु खीचने लगा और टाइम टेबल छोड़कर, पुस्तके छोड़कर वहाँ क्या करने लगे, मैदान की तरफ भागने लगे, वह पढ़ाई की तरफ उनको जब ये कबड़ी खेलों की आवास सुनने लगी, तो पाट पढ़ना, पुस्तक, इस सब कुछ, इस सारी बाते पाई से डाट पका मिलेगी, उसके बावजुद वहाँ क्या करने गए, तलवार उनके सिर्फ पर लटकती थी, उसके बावजुद वहाँ खेलने के लिए गए, पका घर से डाट मिलेगी, ये पता होने के बावजुद उन्होंने खेल के लिए, सिर्फ और सिर्फ खेल के ल तब उसको वापस पकड़ लेते हैं और उनको डाटना शुरू करते हैं सालाना इम्तिहान हुआ भाई साब फेल हो गए मैं पास हो गया और दर्जे में प्रत्थम आया मेरे और उनके बीच में केवल दो साल का अंतर रह गया जी मैं आया भाई साब को आड़े हातों लूँ आ मुझे देखे मजे से खेलता भी रहा और दर्जे में अवल भी हूँ लेकिन वह इतने दुखी और उदास थे कि मुझे उनसे दिली हमदर्थी हो गई और उनकी घाव पर नमक चिड़कने का विचार ही लजास्पद जान पड़ा हाँ अब मुझे अपने उपर कुछ अभि भी बड़ा तो देखिए एक्जामस सलाना इम्तिहान इसका मतलब होता है कि पार्ट शाला में एक्जामस होने के बाद रिजर्ट आया जब आपके एक्जामस होते हैं तो आपकी रिजर्ट भी आ जाते हैं तो जब रिजर्ट आया तो वहां पर आप क्या देखते हो अरे ब लगाह रेता है वो इनसान पूरे पाट शाला में अपने कक्षा में अवल आया है अवल इसका मतलब होता है प्रतम प्रतम आया है और दिन के 12 घंटे अंग्रेजी रटने वाला भाई साब क्या आया है फिर से फेल हो गए हैं तो बड़े भाई साब और जो छोटे भाई साब ह उन दोनों के बेच में सिर्फ और सिर्फ दो साल का अंतर रह गया है तो जब रिजर्ट आया, जब छोटे भाई को पता चला कि पूरे कक्षा में अवल आया है तो उसे ऐसा लगा कि हमीशा मुझे डाटने वाले उस भाई साप को जाकर में सुनाओ कि देखो मैं खेलता हूँ, कूता हूँ, बाहर जाके घूम कराता हूँ, सिर्फ और सिर्फ एक या दो घंटे उतनी ही पड़ाई करता हूँ उसके बावजुद में कक्षा में अवल आया, कहा गई आपकी महनत, कहा गई आपका शद्धा दिन के बारा घंटे रटते हो, उसके बावजुद आप क्या नहीं कर पाए, मेरी कक्षा से आप वो भर नहीं आए, बलकि आप फेल हो गए हो ऐसे सुनाने का मन ही किया रहता है कि वो बड़े भाई साब की तरफ देखता है, तो उसे दिली हमदर्दी हो जाती है दिली हमदर्दी इसका मतलब होता है बच्चे कि आलड़ी वो पहले से ही दुक में है, पहले से ही वह क्या है, दुक में है और वो फेल हो गए इस बात से उदास बैटे है, दुक में और उदास जो बैटे हैं, अगर आप जाकर उन्हें और चार बाते सुनाओगे, तो उन् बहुत उदास है वो दुखी है और मैं उपर से चार बाते सुनाओंगा तो पक्का वो और उदास हो जाएंगे जरुरत नहीं करके वह चुप हो जाता है आगे देखिए क्या होता है आजादी से खेल खूद में शरीक होने लगा दिल मजबूत था अगर उन्होंने फिर मेरी फजिहत की तो साफ कह दूँगा आपने अपना खूद जला कर कौन सा तीर मार लिया मैं तो खेलते खूदते दरजे में अवल आ गया जबान से यहाँ हैकडे जताने का साहसन होने पर भी मेरे रंग ढंग से साफ जाहिर होता था कि भाय साप का वह आतंक मुझ पर नहीं था तो देखें वो बोलना तो चाहता था कि मैं पढ़ाई 24 गंटे नहीं करता लेकिन मैं कक्षा में अवल आया आप सिर्फ 24 गंटे दिन के 12 गंटे अप रटते हो फिर भी आप फेल हो गए लेकिन छोटे भाई के बरताओ से पता चला कि अगर बड़े भाई साब उसे कुछ ब जब क्या करते हैं अपनी पढ़ाई में लग जाते हैं भाई साब ने इसे भाफ लिया उनकी सहज बुद्धी बड़ी तीवर थी और एक दिन जब में भोर का सारा समय गुल्नी डंडे की भेंट करके ठीक भोजन के समय लोटा तो भाई साब ने मानो तलवार खींच ली और मुझ पर तूट पड़े जब सालाना इम्तिहां के बाद रिजर्ट आता है तो वहाँ पर बड़े भाई साब फेल हो गए हैं और जो छोटा भाई है वो हमेशा खेल खूद में अपना समय व्यतीत करता था वो पूरे कक्षा में प्रथम आया है तो उसका जो बरताव है वो बहुत सारी बाते अपने बड़े भाई को सुनाना चाहता था लेकिन वो उदास बैटे हैं अल्ड़े दुखी में है ये देख कर वहाँ क्या नहीं करता उनको बाते नहीं सुनाता है लेकिन एक दिन शाम के समय गुली दंडा खेलने के लिए वहाँ निकल जाता है और चोटे भाई को बड़े भाई डाटने के लिए खड़े थे तब क्या होता है देखिए इस साल पास हो गए तो बड़े भाई साब बाकते सुनाने लगे किसको चोटे भाई को इस साल पास हो गए और दरजे में अवल आ गए तो तुम्हें दिमाग हो गया है मगर भाईजान घमंड तो बड़े बड़े का नहीं रहा तुमारी क्या हस्ती है इतिहास में रावन का हाल तो पढ़ा ही होगा उसके चरित्र से तुमने कौन सा उपदेश लिया या योहीं पढ़ गए महज इम्तिहान पास कर लेना कोई चीज नहीं असल चीज है बुद्धी का विकास जो भू मंडल का स्वामी था ऐसे राजाओ को चक्रवर्ति कहते थे आजकल अंग्रेजों के राज का विस्तार बहुत बड़ा हुआ है पर इने चक्रवर्ति नहीं कह सकते संसार में अनेक राश्टर अंग्रेजों का अधि 25 वीकार नहीं करते बिलकुल स्वादीन है रावन च शक्रवर्ति राजा था संसार के सभी महीम उसे कर देते थे तो जो बड़े भाई साब है तलवार लेके खड़े हैं और अपने छोटे भाई को सुना रहे हैं क्यों सुना रहे हैं क्योंकि उस दिन शाम के वक्त वह खेलने के लिए चला गया और भोजन के वक्त वहाँ वापस तो उसे समझाते हैं क्या कहके कि एक कक्षा में तुम प्रथम आये हो आने वाले दिनों में ओर भी बहत सारे कक्षा एंगयी जो तुम्हें पास करने चक्रवर्ति तो रावन भी था पूरे इसका राज का अधिपति था लेकिन यहां पर इस अंग्रेची युग में सब ही लोगों को अंग्रेजी आती है लेकिन हम उन्हें चक्रपती चक्रवर्ती नहीं कह सकते तो जो खेल कूद में तुमारा ध्यान जादा है उस ध्यान को वहां से हटा कर पढ़ाई में लगाओ करके और जो बड़े भाई साब है उसे फिर से समझाने लगते हैं जो हमारे घर के बुजर्ग होते हैं जो डाटते रहते हैं वो हमारे अच्छे के लिए डाटते हैं हमें उसका गलत मतलब बिल्कुल नहीं निकालना है बच्चो तो आगे क्या होता है देखिए बड़े बड़े देवता उसकी गुलामी करते थे आग और पानी के देवता भी उसकी दास्त है मगर उसका अंत क्या हुआ तो देखिए जो रावन था उसकी सभी लोग गुलामी करते थे जैसे आग पानी देवता बहुत सारे लोग उसकी गुलामी करते थे और उसके डर की वज़े से उसके सामनी जुक जाते थे लेकिन जो रावन का अंत हुआ वो कहानी तुमें भी पता है करके बड़े भाई साब क्या करते चोटे को समझाते हैं घमंड ने उसका नाम निशान तक मिटा दिया कोई उसे एक चुल्लू पानी देने वाला भी न बचा आदमी और जो कुकर्म चाहे करे पर अभिमान न करे इतरा ये नहीं अभिमान किया और दिन दुनिया दोनों से गया तो देखिए कितने खूबसूरत शब्द से वो हमें बता रहे है कि तुम जिन्दगी में कुछ भी कर लो कक्षा में या पूरे पाट शाला के लिए तुम अवल आ जाओ लेकिन घमंड मत करो घमंड करोगे तो पूरी दुनिया से जिस तरह से रावन का नामो निशान मिट गया उसी तरह तुमारा भी नामो निशान मिट जाएगा तुम्हारे अंदर वो एक बुद्धी मता है उस बुद्धी मता का उप्योग सही तरीके से सही समय पर करो और अवल आये हो करके घमंड मत दिखाओ करके वह बड़ा भाई साब क्या करते हैं अपने छोटे भाई को बहुत ही खूपसूरत तरीके से समझाते हैं तो आगे क्या होता है देखिए बचो शैतान का हाल भी पढ़ा ही होगा उसे यहाँ अभिमान हुआ था कि इश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं अंत में यहाँ हुआ कि स्वर्ग से नरक में धकेल दिया गया शाहरूम ने भी एक बार अहंकार किया था भीक मांग मांग कर मर गया तुमने तो अभी केवल एक दरजा पास किया है तो समझाते हैं कि जो लोग घमंड करते हैं पहली बार स्टार्टिंग में घमंड जो करते हैं उनका जो अंत होता है वो बहुत ही भयानक होता है तो तुमने सिर्फ और सिर्फ एक दर्जा यानि कक्षा आटवी कक्षा पहली कक्षा तुमने अभी क्या किया है पास किया है तो अवल पहली बार आये हो प्रतम दर्जा तुमने पहली बार प्राप्त की है तो पहली बार अवल दर्जा प्राप्त करने पर घमंड मत करो इस घमंड का जो परिनाम होता है वो बहुत ही भयानक होता है करके वो बहुत ही खूपसुरती से उसे समझाते हैं अभी से तुम्हारा सिर फिर गया तब तो तुम आगे पढ़ चुके यह समझ लो कि तुम अपनी महनत से नहीं पास होए अंधे के हाथ बटेर लग गई मगर बटेर केवल एक बार हाथ लग सकती है बार बार नहीं लग सकती कभी कभी गुली डंडे में भी अंधा छोट सफल खिलाडी नहीं हो जाता सफल खिलाडी वहा है जिसका कोई निशान खाली न जाए कितने खुबसुरती से उन्होंने समझाए देखिए बड़े बाई सब उसे बताते हैं कि by mistake परिक्षक के हातों से तुम क्या हो गए हो पास हो गए हो परिक्षक के हातों से यह भी वक्त है तुमारे पास बहुत सारे अवसर है तो उन अवसरों का उन समय का सही तरीके से उपयोग करके आगे शायद कोई परिक्षक तुम्हें गिल्ली डंडा न मार ले उस तरीके से तुम्हें वहां से निकलना है करके उसे समझाते हैं मेरे फेल होने पर मत जाओ तो वहां पर अपनी दिल की बात अपनी भाई के सामने रखते हैं कि तुम पास हो गये हो में फेल हो गया हूँ मेरे फेल होने के तरफ तुम मत जाओ तुमारे पास बहुत सारे अवसर है तुमारे पास बहुत सारे अवकाश है समय है उन समय का सही उपयोग करो करके बोलते हैं बेरे मेरे दरजे में आऊगे तो दान तो पसीना आ जाएगा जब अलजिब्रा और जामेट्री के लोहे के चने चबाने पड़ेंगे और इंगलिस्तान का इतिहास पड़ना पड़ेगा बाच्छाओं के नाम याद रखना आसान नहीं 88 हेंरी हो गुजरे हैं कौन सा खंड किस हेंरी के समय में हुआ क्या यह याद कर लेना आसान समझते हो हेंरी सातवे की जगह हेंरी आटवे लिखा और सब नंबर गायब सपाचट सिफर भी न मिलेगा सिफर भी हो किस खयाल में दरजनों तो जेमस हुए हैं दरजनों विलियम कोडियों चार्ल्स दिमाग चकर खानी लगता है आंदी रोग हो जाता है इन अभागों का नाम भी न जुड़ते थे एक ही नाम के पीछे दोयम सोयम चाहरूम पंचुम लगाते चले गए मुझसे पूछते तो दस लाक नाम बता देता तो देखिए वो क्या बोलता है अभी तुमने पहला दरजा पास के हो जब तुम मेरे दरजे में आओगे तो वहाँ पर जोमेडरी है इतिहास है गनीत है बोगोल है और बहुत सारे ऐसे शब्द है जो तुम याद भी नहीं रख पाओगे तो मेरे नवी कक्षा में पढ़ाई करते करते क्या हो जाता है दातों तले पसीना निकल जाता है इसका मतलब यह है कि जो पढ़ाई वह कर रहे हैं वो बहुत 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 क्या है tough है अभी तुम छोटी कक्षा में हो मेरे से दो दर्जे नीचे के कक्षा में हो तो तुम्हें जो पढ़ाई है वो उतने heavy नहीं लग रही उतना tough नहीं लग रहा तुम्हें उतना वजंदार महसूस नहीं हो रहा लेकिन जब तुम मेरे कक्षा में आओगे, तो तुम्हें क्या हो जाएगा? दातो तले पसीने जूट जाएगे. इसका मतलब ये है कि बहुत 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 तुम्हें मुश्किल हो जाएगा. तुम्हें अभी आसान लग रहा है लेकिन आने वाले दिनों में बहुत मुश्किल होगा तो इसी वज़े से तुम अपना समय बिलकुल मत गवाओ अपना जो तरीका है पढ़ने का उसे बदलो और सही समय पर वक्त का सही उपयोग करो करके बड़े भाय साब अपने छोटे भ अगह अजब लिख दिया और सारे नंबर कट गए तो जो जो मेंटरी सब्जेक्ट रहता है उसमें ABC CBA की जगह ABC या ABC की जगह CBJ लिखो तो पक्का आपके नंबर कट जाएंगे नंबर कट जाएंगे इसका मतलब है बच्चो कि जो मार्क्स आपको मिलने चाहिए थे जो आपको क्या नहीं होगा बिल्कुल नहीं मिलेगा कोई इन निर्दई मुम्ताहीनों से नहीं पूछता कि आखिर अबजर और अजब में क्या फरक है तो मुम्ताहीनों इसका मतलब है कि परिक्षक जो आपके परिक्षा के बाद आपके पेपर्स चक करते हैं उनको हम कहते है मुम्ता हीन के तो यह जो बड़े भैसा अब बता रहीं कि हो जर ब या बोजा क्या अ फरक है कर देते हों करके यहां बोल रहे हैं तभी क्या होता है देखिए व्यत की बात के लिए क्यों चात्रों के खून चूशते हो, तो बताуск है अपने मन की बात के सामने रख रहे हैं, एक छोटी सी गल्टी के लिए आखिर क्यों परिक्षक हमारे मांक्स काट देते हैं करके अपनी मन की वेथा वह क्या कर रहे हैं अपने छोटे भाई के सामने वतीत कर रहे हैं तभी दाल बात रोटी खाए या बात धाल रोटी खाए एक ही बात है तो बता रहे हैं कि पहले रोटी चावल खाए रोटी और दाल खाए या दाल और चावल खाए एक प्रयों की बात है लेकिन जो परिक्षक जन है वो क्या करते हैं नहीं एक शब्द या एक वर्ड गलत लिखते हो या एक शब्द इर्दगिर्द हो जाते हैं तो पक्का आपके मांक्स क्या हो जाएंगे काट दिये जाएंगे तो ये बात बड़े भाई साब को बिलकुल नहीं है तो इसलिए वहां अपनी मन की बात छोटे भाई के सामने रख रहे हैं इस रेखा पर वहां लंब गिरा दो तो आधार लंब से दुगना होगा पूछिए इससे प्रयोजन दुगना नहीं चोगना हो गए आदी ही रहे मेरी बला से लेकिन परिक्षा में पास हो तो यह सब खुराफात याद करने पड़ेगी कहा दिया समय की पाबंदी पर एक निभंद लिखो जो चार पन्नों से कम न हो अब आप काफी सामने खोले कलम हातों में लिए उसकी नाम को रोईए तो एक निभंद लिखने के लिए चार चार पन्नी लिखने पड़ते हैं तो ब पड़ते हैं करके अपनी विथा उसके सामने रख रहा है उसके नाम को रोईए कौन नहीं जानता कि समय की पाबंदी बहुत अच्छी बात है इससे आदमी के जीवन में संयम आ जाता है दूसरों का उस पर स्नेह होने लगता है और उसके कारोबार में उन्नती होती है लेकि इस जरासी बात पर चार पन्ने कैसे लिखे तो देखे उसकी क्या व्यविदा है क्या उसको प्रॉब्लम है क्या उसकी समस्या है तो समय की पाबंदे इस विशय पर उसे क्या करना है लेक लिखना है तो समय के ऊपर जो इंसान लगता जाता है उस इंसान को जरूर सक्सस मिल जाता है, वो क्या करता है, जिंदगी में हर एक चीज पाता है जिसकी जरुत उसे है, तो यहां पर बड़े भाई साब का सवाल ये है, कि उस एक शब्द के ऊपर हम चार-चार पन्ने कैसे लिखे, तबी जो बात एक वाक्य में कहीं जा सके, उसे चार पन्नों में लिखने की जरुती क्या है मैं तो इस हिमाकत करता हूं यहां तो समय की खिफायत नहीं बलकि उसका दुरुपयोग है कि व्यत्त में किसी बात को ठूस दिया जाए हम चाहते हैं आदमी को जो कुछ कहना है चटपट कह दे और अपनी राह ले बगर नहीं आपको चार पन्ने रगडने अपनी एक समझ से आपके सामने कितने अच्छे तरीके से रख रहे हैं कि जब शिक्षक आपको एक सब्जक देते हैं एक विशय देते हैं कि उस विशय पर आपको क्या करना है निभंद लिखना है तो बड़े वाइस आप कहते हैं कि समय का महत्व सभी जानते हैं जो समय का अमल करेगा, वो अपनी जीवन में सफल रहेगा, तो ये बात एकी शब्द में कहना है और अपनी राह जाना है, तो क्यों इसे फुल स्केल पेज पर चार-चार पन्ने लिखने हैं करके, ये क्या बोल रहे हैं, अपनी एक व्यथा आपके सामने रख रहे हैं, यहाँ छात्रो पर अत्या चार नहीं, तो और क्या है, तो बता रहे हैं कि चार-चार पन्ने जो हम लिखते हैं, ये चात्रों पर अन्या है, तो अन्या नहीं तो और क्या है, अनर्त तो यहाँ है कि कहा जाता है संक्षेप में लिखो, समय की पाबंदी पर संक्षेप में एक निबन लिखो जो चार पन्नों से कम न हो ठीक संक्षेप में तो चार पन्ने हुए नहीं शाय सो दो सो पन्ने लिखवाते तेज भी दोड़े और धीरे धीरे भी हाँ उल्टी बात है या नहीं बालक में इतनी सी बात समझ सकता है लेकिन इन अध्यापकों को इतनी तमीज नहीं उस पर दावा है कि हम अध्यापक हैं तो देखे, इनकी समस्या यह है कि समय की पाबंदी लगाते हैं, कि कहते हैं कि इतने मिनट में इतनी दूर तक भागना है, भाग कर वहाँ पर पहुंचना है, लेकिन धीरे धीरे भागना है, वहाँ पर भी समय की पाबंदी लगाते हैं, और साथ साथ में एक विशय देते हैं चार से पांच पन्ने हमें क्या करना है लिखना है और बोलते हैं इतने समय में ही लिखना है तो ये जो बच्चे हैं जो छात्र हैं उनके उपर क्या है अत्या चारहे करके अपनी एक राय आपके सामने रख रहे हैं स्कूल का समय निकडता नहीं इश्वर जाने यहां उपदेश माला कब समाप्त होती भोजन आज मुझे निस्वाद सा लग रहा था तो ये सारे जो समझ चाये हैं जो भी बड़े भाई साब के जीवन में हुई घटनाओं को छोटे भाई के सामने उनों ने रखा तब दोनों भाई क्या करने लगे खाने के लिए बैटे तो खाना खाते समय छोटे भाई को उस दिन का खाना निस्वाद अच्छा नहीं लगा निस्वाद लगा उसमें उसको कुछ भी टेस्ट फील नहीं हुआ कुछ भी बिलकुल अच्छा नहीं लगा जब पास होने पर यहां तिरस रथम आया हो, थोड़ी देर के लिए खेलने के लिए क्या बाहर गया, तो मेरे घर में मेरे साथ ये भेवर हो रहा है, ये मेरे साथ हो रहा है, अगर में फेल हो गया, तो शायद मेरे मेरी जानी ले लेंगे करके वहां अपने आप सोच रहा है, कौन छोटा भाई, भाई साब अपने दरजे की पढ़ाई का जो भयंकर चित्र खीचा था उसने मुझे भाईबीत खर दिया, जो भी भड़े भाई ने उसके छोटे भाई के सामने अपना experience, अपनी समस्याओं के बारे में, जो आने वाले दिनों में बड़े कक्षाओं में समस्या होती है, उन सभी के बारे में छोटे भाई के सामने जब उन्होंने वो बात रखी तो छोटा भाई थोड़ा सा डर गया, थोड़ा सा डर गया, देखिए, जब आप छोटे रहते हो तो बड़े कक्षा, बड़े क्लास में जाने से पहले, जो आपकी seniors रहते हैं, वो क्या करते हैं, हाँ, उस पार्ट म आपको तैरना भी नहीं आएगा, है ना, जब आप पानी में उत्रोगे, तो तब ही आपको पता चलेगा कि पानी की गहराई कितनी है, आपको तैरना है या डूबना है, तो यहाँ पर छोटे भाई की हालत यही है कि उसे अभी तैरना नहीं आता है, और नहीं वहाँ पानी में उत्रा है और तभी बड़े भाई ने क्या कर दिया उसे पूरी तरह से इतिहास, जोमेटरी, गनीत, समाज, हिस्ट्री सारे विश्यों के बारे में बता कर उसे पूरी तरह से डरा दिया, डराने के बाद वो छोटा भाई सोचता है कि मैं तो अवल आया हूँ, प्रतम आया बाद में क्या होता है देखें, फिर सालाना इम्तिहा हुआ, कुछ ऐसा सयोग हुआ कि मैं फिर पास हुआ और भाई सा फिर फेल हो गए, फिर से वही इतिहास दोहराने लगा, फिर से दूसरी बार एक्जाम सोते हैं, परिक्षा होते हैं, और इस परिक्षा में भी छोटा भाई पास हो गया और भडा भाई फेर से फेल हो गया तो देखिए आगे क्या होता है मैंने बहुत मेहनत नहीं की पर न जाने कैसे दर्जे में अवल आ गया मुझे खूब अच्रज हुआ अच्रज का मतलब होता है शौक एकदम सड़नली शौक होना भाई साब ने प्रान तंक परिश्रम किया कोर्स का एक एक शब्द चाट गहे थे दस बजे रात तक इदर चार बजे बोर से उदर छे से साड़े नौ तक स्कूल जाने के पहले मुद्रा क्रांती हीन हो गए थे मगर बेचारे फेल हो गए तो देखिए दूसरी बार जब एक्जाम होये तो आज उजल उसने पड़ाई की थी किसने छोटे भाई ने उसके बावजूद वह आउवल आ गया जो बड़े भाई थे पहले से भी उन्होंने पहुत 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 जादा महनत की थी उसके बावजुद वहां क्या हो गए फिर से फेल हो गए थे तो मैं भी रोने लगा एकदम से छोटा भाई भी रोने लगता है, तो खुद समझ लेता है कि मैं बिना पढ़ाई किये, सिर्फ एक या दो घंटे पढ़ाई करता हूं, उसके बावजुद में अवल आता हूं, ये दिन के पूरे 12 घंटे रट रहें, उसके बावजुद ये अवल नहीं आ रहें, त अब केवल एक दरजे का अंतर और रह गया, मेरे मन में एक कुटिल भावना उदय हुई कि कहीं भाई साब एक साल और फेल हो गए, हो जाए, तो मैं उनके बराबर हो जाऊं, तो इसका मतलब है कि भाई साब नवी कक्षा में पढ़ रहे हैं, जो भाई साब हैं नवी कक्ष पास होते हैं, तो तब हो सोचता है कि अगर इस साल भी भाई साब फेल हो गए, तो बराबर मेरी कक्षा में आजाएंगे करके वह सोचने लगा, फिर वहां किस आधार पर मेरी फसीहत कर सकेंगे, लेकिन मैंने इस विचार को दिल से बलब पूरवक निकाल डाला, आखिर व पास होता है कि सोचने लगता है, जो छोटा भाई है, बार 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 पार पार पाट शाला में अवल आता है, बिना पढ़ाई के खेल, कूद, घूमना, फिरना, दोस्तों के असाथ मस्ती करना, ये सब कुछ करने के बावजुद भी वहां अवल आता है, और 12 गंटे रटने के बाद भी, क्यों भाई साब फेल हो जाते हैं? तो पूरे एक साल में अगर वह फिर से वापस फेल हो जाएंगे, तो दोनों, बडे भाई साब और छोटा भाई, दोनों ही नवी कक्षा में आ जाएंगे, तो ये सारी बाते छोटा भाई सोचता है, और फिर क्या करता है, ये गलत है, आखिर बड़ा भाई मुझे डाटता है करके, हम उसे नफरत तो नहीं कर सकते, तो ये कहे के वो क्या करता है, अपने काम में लग जाता है, अब भाई साब बहुत कुछ नरम पड़ गए, कई बार मुझे डाटने का अवसर पाकर भी उन्होंने धीरत से काम दिया शायद अब वोह खुद समझने लगे थे कि मुझे डाटने का अधिकार उन्हें नहीं रहा, तो बहुत कम, मेरी स्वच्चंद भी बड़ी, मैं उनकी सहीशनुता का अनुचित लाब उठाने लगा, मुझे कुछ ऐसी धारना हुई कि मैं पास ही हो, जाओ, पड़ू या न पड़ू मेरी तकदीर बलवान है, इसलिए भाय साब के डर से जो थोड़ा बहुत पड़ लिया करता था, वह भी बंध हुआ, तो देखिए, अब जो भड़े भाई है, वो पूरी तरह से नरम हो गए है, पूरी तरह से शान्त हो गए है, क्योंकि पिछले तीन सालों से वह लगातार फेल होते आ रहे हैं, तो यहां पर जो छोटे भाई है, अब यो आटवी कक्षा में आ गए है, पूरे एक ही दर्ज पीछे हैं, तो बहुत बार, बहुत बार बड़े भाई को मौका मिला छोटे भाई को डाटने के लिए, लेकिन वो नहीं डाट रहे, क्यों? क्य हो जाते हैं, तो जब उन्होंने डाटना बंद किया, तो यह छोटा क्या करने लगा? जादा घूमने लगा, जादा फिरने लगा, और जादा मस्ती करने लगा, खुद बाखुद समझने लगा कि मेरा जो नसीब है, मेरे साथ है, मेरा जो नसीब है बहुत ही बलवान है करक सोचने लगा मुझे कंकये उडाने का नया शौक पैदा हो गया था और अब सारा समय पतंग बाजी की ही भेंट होता था फिर भी मैं भाई साब का अदम करता था और उनकी नजर बचा कर कंकये उडाता था मांजा देना कंने बानना पतंग टोर्नामेंट की तैयारी आदी समसाय अब गुप्त रूप से हल की जाती थी मैं भाई साब को यह संदेश न करने देना चाहता था कि उनका सम्मान और लिहाज मेरी नजरों में कम हो गया है तो देखिए जो भी काम यह करता था अपने दोस्तों के साथ मिलकर बाहरी बाहर करके आ जाता वो बार बार लगातार फेल होने की वज़ा से इनकी नजरों में छोटे भाई की नजरों में उसकी जो इज़त थी वो कम हो गई यह इस बात का एहसास वो छोटा भाई बड़े भाई को नहीं दिलाना चाता था तो पूरा का पूरा वक्त वह पतंग बनाने में ही लगाता था तो पतंग करते करते वह क्या कर रहे हैं आगे हम देखते हैं एक तिन संध्या समय होस्टेल से दूर में एक कनकवा लूटने बेचाह धोड़ा जा रहा था आखे आस्मान की और ती और मन उस आकाश गामी पतिक की और जो मंद गती से जूमता पतन की और चल रहा था मानो कई आत्मा स्वर्ग से निकल कर विरक्त मन से नए संसकार ग्रहन करने जा रही हो बालकों की पूरी सेना लग्ये और जाड़दार भांस लिये उनका स्वागत करने को दोड़ी आ रही थी किसी को अपने आगे पीछे की खबर ना थी सबी मानो उस पतन के साथ ही आकाश में ऊड़ रहे थे जहां सब कुछ समतल है न मोटर कार है न ट्राम न गाडिया तो एक दिन संध्या समय संध्या समय यानि शाम के वक्ते सभी लोग पूरे बच्चों का एक बड़े सारे छोटे बच्चे सबीलों मिलकर पतंग उडाने में बिजी थे पतंग उडा रहे थे तो सब की नजर आसमान की तरफ थी कोई मोटर आ रहे गाड़े आ रहे इदर उदर इर्द गिर देखना कोई कुछ भी नहीं कर रहा था बलकि सिर्फ और सिर्फ उड़ते पतंग को धेखते हुए जोर-जोर से भाग रहते तब क्या हुआ देखिए सहसा भाय साब से मेरी मुटबेड हो गई अरे बापरे ये तो बहुत गलत हुआ देखिए क्या होता आगे जो शायद बाजार से लोट रहे थे उन्होंने वही हाथ पकड़ लिया और में नहीं हो बलकि आठवे जमात में आ गए हो और मुझसे केवल एक दर्जा नीचे हो आखिर आदमी को कुछ तो अपनी पोजिशन का खयाल रखना चाहिए हरे बापरे ये जाकर अपने बड़े भाई के हाथ में वहां थम गया जो पतंग उड़ रही थी उस पतंग को वह चोटा भाई पीछा कर रहा था तभी बड़े भाई साब मार्केट से बाजार से भाजी लेकर लोट रहे थे और पटाक से बड़े भाई ने वह चोटे भाई को चोटे भाई के हाथ को थाम लिया और पूस्ते हैं तुम्हें अपनी पोजिशन का खयाल है भी या नहीं तु तुम चोटी कक्षा में अभी नहीं पढ़ रहे हो बलकि तुम अभी आटवी कक्षा में पढ़ रहे हो और इन गली के लॉंडों के साथ इस पतंग के लिए इस तरह से भाग रहे हो करके वो चिलनाने लगते हैं तक छोटा भाई क्या करता है देखिए एक जमाना था कि लोग आटवा दर्जा पास करके नायब तहसिलदार हो जाते थे हाँ बच्चो सही है पहले के जमाने में अगर आप आटवी साथवी कक्षा पास हो जाते हो और आप अंग्रेजी में बहुत ही अवल हो तो आपको तहस दिलदार पोस्ट मिल जाता था लेकिन आजकल की जमाने में आपको एजुकेशन की तरफ बहुत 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 जादा त्यान देना है पढ़ाई करने हैं बहुत सारे एक्जाम्स रहते हैं उन सभी एक्जामों को जब आप पास करते हो तब आपको बहुत अच्छे चार पत्र के संपादक है बड़े बड़े विद्यान उनकी मातमाही में काम करते हैं और तुम उसी आटवी दर्जे में आकर बाजारी लाउंडों के साथ कंकय के लिए दोड रहे हो मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं जो सिर्फ आटवी कक्षा पास होकर सुप्र पतंग के लिए इस तरह इन लाउंडों के साथ यहां बाजार में घूम रहे हो करके वह बड़े बाई साब क्या करते हैं अपने छोटे बाई को फटार करके डाट फटार लगा रहे हैं तब ही क्या होता है देखिए मुझे तुम्हारी इस कम अक्ल पर दुख होता है तुम जहीन हो इसमें शक नहीं लेकिन वह जहन किस काम का जो हमारे आत्मगवरों की हत्या कर डाले तुम अपनी दिल में समझते हो कि बाई साब से महज एक तरजा नीचे हूं और अब उने मुझको कुछ कहने की हक नहीं ह लेकिन यह तुमारी गलती है मैं तुमसे पांच साल बढ़ा हो और चाहे आज तुम मेरी ही जमात में आ जाओ और परिक्षको का यही हाल है तो निस संदेह अगले साल तुम मेरे समक्षम हो जाओगे और शायद एक साल बाद मुझसे आगे भी निकल जाओ लेकिन मुझ में और तुम में जो पांच साल का अंतर है उसे तुम क्या खुदा भी नहीं मिटा सकता मैं तुमसे पांच साल बढ़ा हूँ और हमेशा रहूंगा मुझे दुनिया का और जिन्दगी का जो तजुर्बा है तुम उसकी बराबरी नहीं कर सकते चाहे तुम एमे और डिफिल और दिल थी क्यों नक हो जाओ समझ किताबे पढ़ने से नहीं आती दुनिया देखने से आती है हमारी अम्मा ने कोई दर्जा नहीं पास किया और दादा भी शायद पांच मी छटी जमात के आगे नहीं गए लेकिन हम दोनों चाहे सारी दुनिया की विद्या पढ़ ले अम्मा और दादा को हम समझाने और सुधारने का अधिकार हमेशा रहेगा तो अपनी बाते सुनाने लगते हैं कि कहते हैं कि तुम शायद आज आटवी कक्षा में हो आगले आने वाले साल मेरे साथ नवी कक्षा में आ जाओगे लेकिन ये मत भूलो कि मैं तुम से पांच साल बढ कि आगे जाकर शायद ही तुम मेरे से जादा डिगरी पालो लेकिन जो तजुर्बा घूमने से फिरने से और हमारे उम्र से मिलती है वो तुम्हें तुम्हारी कक्षा से नहीं मिलेगी तुम बहुत अकलमंद हो तुम बहुत शार्फ हो तुम बहुत ही अच्छे अवल का फाइदा क्या है जो इस गली के लड़कों के साथ इस तरह से घूम रहे हो और तुम हमारे इज़त का भी खयाल नहीं रख रहे हो देखो तुम आगे चले जाओ आगे के दरजे में चले जाओ लेकिन मैं जो तुमें अभी डाट फटार लगाता हूं वो हक मेरा हमेशा रहे जिस तरीके से दादा जी ने और अम्मा ने पढ़ाई नहीं की लेकिन फिर भी उनको पूरे दुनियादारी की नौलेज है पूरे दुनियादारी की समझ है वो समझ सिर्फ और सिर्फ जीवन के गतिरोद पर ही आता है पढ़ाई करके नहीं आता है करके वह समझाता है तब तजुर्बा है और रहेगा अमेरिका में किस तरह की राज व्यवस्ता है और आटवे हैंडरी ने कितने ब्याह किये और आकाश में कितने नक्षत्र है यहाँ बाते चाहें उन्हें न मालूम हो लेकिन हजारों ऐसी बाते हैं जिनका द्ञान उन्हें हमसे और तुमसे जादा ह तो देखे, जो हमारे बड़े बुजुर्ग है, उनको अमेरिका में क्या चल रहा है, ये बात पता नहीं, शायद आसमान में कितने तारे हैं, ये बात भी पता नहीं, लेकिन वो हमारे बुजुर्ग है, हमारे जन्म दाता है, जो उनके उम्र के हिसाब से उनके जीवन के तुम्हें और कुछ न सूजेगा, लेकिन तुम्हारी जगत दादा हो तो किसी को तार न दे, न घबराए, न बदहवास हो, तो देखे एक ही उदारन देता है, बड़ा भाई सब, समझो तुम अभी खेल खेल रहे हो, और मुझे बुखार आ गया, या मेरी तबियत खराब हो अगर वही तुम्हारी जगह पर दादा रहेंगे, तो दादा क्या करेंगे, किसी को मत बोलो करके, वह मेरी व्यवस्ता करेंगे, मेरे अंदर सुधार लाने की कोशिश करेंगे, यही फरक है, तुम्हें और मेरे दादा में कहके बोलते हैं, पहले खुद मरज पहचान कर इ इलाज करेंगे उसमें सफल ना हुए तो किसी डॉक्टर को पुलाएंगे बीमारी तो खैर बड़ी चीज है हम तुम तो इतना भी नहीं जानते कि महिने भर का खर्चा महिने भर कैसे चले जो कुछ दादा भेशते हैं उसे हम 20-22 तक खर्च कर डालते हैं और फिर पैसे पैसे को महताज हो जाते हैं नास्ता बंध हो जाता है धोबी और नाई से मूँ चुराने लगते हैं लेकिन जितना आज हम और तुम खर्च कर रहे हैं उसके आदे मे दादा ने अपनी उम्र का बड़ा भाग इसत और नेक नामी के साथ निभाया है और कुटुम का पालन किया है इसमें सब मिला कर 9 आदमी थे तो देखिए जो अबे एक प्रेजेंट हम होस्टेल में खर्च कर रहे हैं वही उसी खर्चे से हमारे जो दादा दादी है वो हम अच्छे से सिक्षा प्राप्ति करें शिक्षन की प्राप्ति करें अच्छे पढ़ाई करें करके उन्होंने हमें यहां पर रखा है और तुम क्या कर रहे हो पढ़ाई की तरफ जादा ध्यान न देकर सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई जादा जादा खेल कूदने में निकले हो तो हेड मास्टर साब जी को देखो MA की नहीं और यहां के MA नहीं Oxford के 1000 रुपए पाते हैं लेकिन उनके घर का इंतजाम कौन करता है उनकी बूड़ी मा हेड मास्टर साम की डिगरी यहां बेकार हो गई पहले खुद घर का इंतजाम करते हैं खर्च पूरा न पढ़ा तो कर्जदार रहते हैं जब से उनकी माता जी ने प्रबंद अपने हाथ में ले लिया है जैसे घर में लक्ष्मी आ गई है तो भाईजान यहां गरूर दिल से निकाल डालो कि तुम मेरी समीब आ गए हो और अब स्वतंत्र हो मेरे देखते तुम बेराह न चलने पाओगे अगर तुम यो न मानोगे तो मैं थपड दिखाकर इसका प्रयोग भी कर सकता हूं मैं जानता हूं तुम्हें मेरी बात जहर लग रही है मैं उनकी इस नई यु कुता का अनुबव हुआ और भाई साब के प्रती मेरे मन में श्रद्दा उत्पन हुई मैंने सलज आंकों से कहा हरगीज नहीं आप जो कुछ फर्मा रहे हैं वह बिलकुल सच है और आपको उसके कहने का अधिकार है तो वह एक उदारन और भी देता है बच्चों की जो अध़मास्टर की मान ने लिया तो जैसे कि पैसे की बचत होने लगी। और घर में जैसे लक्ष्मी आ गई वैसे वह घर मैंटेन होने लगा। उसी तरह दादादी क्या करते हैं? हमारे लिए जो पैसे वहाँ भेषते हैं वहाँ पैसाब पैसों से वहां पूरा का पूरा चला सकते हैं, वहां पर अल्रेडी कितने लोग है, नौ लोग है और हमारी देखबाल वह कर रहे हैं ते उस हिसाब से हमें क्या करना चाहिए, पढ़ाई भी करना चाहिए, तुम ये मत समझो कि तुम मेरे इकवल आ गए हो अगर जादा कुछ हुआ, तो तुम्हारे अच्छे के लिए मैं क्या करूंगा थपड़ भी लगाऊंगा करके जब बहुत अच्छे से बड़े भाई, छोटे भाई को समझाते हैं तो छोटा भाई समझ जाता है कि जो बड़े भाई मेरे लिए बता रहे हैं, मेरे अच्छे के लिए बता रहे करके, अपनी गलती का एहसा से होता है और वह सुदर जाता है और अपने भाई साब को वह क्या करता है अपनी गलती की माफी मांग कर पड़ाई की तरफ अपने दिल को, अपने मूह को आपने दिमाग को मोड लेता है तो बच्चों हमने यहाँ पर बड़े भाई सब पार्ट पूरा डीटेल में देखा तो शौट में दो ही मिनट में आपको मैं समझा देती हूँ कि दो बच्चे होस्टल में पढ़ाई लिखाई करने के लिए वहाँ पर है और बड़ा भाई जो है पढ़ाई करने में बहुत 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 विलिन रहता है छोटा भाई जो है हमेशा गूमते फिरते रहता है अपने अनुभों के बारे में बता कर चोटे भाई को जो हमीचा घूमते इर्द गिर्द इर्द गिर्द घूमते रहता है उस चोटे भाई को सही राह पर लाने का काम ये बड़े भाई साब करते हैं और जो बड़े भाई साब है अपने घर वालों के प्रती जिम्मेदार है अपनी पड़ाई की प्रती और साथ ही साथ अपने छोटे भाई के प्रती भी बहुत जिम्मेदारी है और वही जिम्मेदारी अपने छोटे भाई के अंदर भी आए यह वाँ चाहते थे जिनोंने पर लाते हैं समझाते हैं कभी डाटते हैं कभी चीकते हैं कभी चिलाते हैं और अंत में क्या करते हैं बहुत ही सरलता से बहुत ही प्यार से उसे अपने घर वालों के अनुभों के बारे में बताते हुए जिन्दगी कितनी मुश्किल है अगर पढ़ाई नहीं है तो कुछ भी जाते हैं तो सभी बच्चों को बड़े भाइसा पार्ट क्या है समझ में आ गया है यह मैं उम्मीद करती हूं इसी तरह से आप सभी लोग क्या कीजे हमारे लाइव टीवी सत्यम सत्यम लाइव चैनल देखते रही है हम वापस इस पार्ट को अब आपने देखा नेक्स्ट में हम क्या करेंगे दूसरे पार्ट के साथ मैं फिर से आपको इसी टीवी चैनल में हम दोनों की फिर से मुलाकात होगी दूसरे विशय के साथ दूसरे बहुत सारी मज़ेदार बातों के साथ बहुती अच्छे विशयों का ज्यान बाटने के लिए हम फिर से आपके साथ बच्चों को मैं निवेदन करती हूँ कि हमारे सत्यम टीवी चानल को देखते रही है उसमें मिलने वाले सभी विश्यों का नॉलेज लेते रही है और नेक्स सेशन में हम सब लोगों की मुलाकात होगी धन्यवाद नमस्कार करें नमस्कार